तो आज अपन बात करेंगे पोषक तत्वों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। तो सबसे पहला प्रश्न है, फलों का फटना कौन से पोषक तत्व की कमी का लक्षण है? बोरोन, जिंक, सल्फर और पोटास। बोरोन है, जिंक, सल्फर है और पोटास है। तो देखो, फलों का जो फटना है वो मुख्यतः होता है बोरोन की कमी से होता है, यानी कि इसका उत्तर राइट हो जाएगा ए वाला। अगला प्रश्न देखिए, किस तत्व का छिड़काव खड़ी फसल पर करते हैं? फास्फोरस का, पोटास का, नाइट्रोजन का और कैल्शियम का। तो इसका जो अंतिम उत्तर राइट होगा वो नाइट्रोजन का छिड़काव खड़ी फसल में करते हैं, यानी कि उत्तर राइट हो जाएगा सी वाला। अगला देखिए, किस तत्व की कमी से पौधे की अग्रिम कलिकाएं सूख जाती है? कैल्शियम, सल्फर, जिंक और फास्फोरस। तो जो अग्रिम कलिकाएं उसके सूखने का सबसे प्रमुख कारण माना जाता है कैल्शियम, तो इसका उत्तर राइट हो जाएगा ए वाला। अगला प्रश्न देखिए, पौधों में कार्बोहाइड्रेट्स के संवहन में सहायक है, यानी कि पौधों में जो कार्बोहाइड्रेट्स का संवहन होता है उसमें सहायक है कैल्शियम, गंधक, मैग्नीशियम और पोटास। तो आंसर राइट हो जाएगा पोटास, यानी कि इसका उत्तर राइट हो जाएगा डी वाला। अगला प्रश्न देखिए, पर्णहरित की रचना के लिए आवश्यक तत्व है कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर और पोटास। तो पर्णहरित की जो रचना होती है उसके लिए मैग्नीशियम आवश्यक है, तो इसका उत्तर राइट हो जाएगा बी वाला। अगला प्रश्न देखिए, किस तत्व की कमी से तंबाकू की पत्तियों में कागज की तरह जलने का गुण विकसित होता है? यानी कि वह अपन से पूछ रहा है कि किस तत्व की कमी से तंबाकू की पत्तियों में कागज की तरह जलने का गुण होता है? तो नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और सल्फर। तो देखो, पौधे के अंदर अगर पोटास की कमी होगी तो तंबाकू के अंदर कागज की तरह जलने का गुण विकसित हो जाएगा। उसके बाद अगला देखिए, फसलों को गिरने से बचाने के लिए तथा प्रतिकूल दशाओं से लड़ने की क्षमता प्रदान करने वाला पोषक तत्व कौन सा है? नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, यहाँ पे फास्फोरस है, पोटास है और सल्फर है। तो चार ऑप्शन अपने पास थे, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और सल्फर। तो ये पोटास के कारण होगा, ठीक है। जब अगर पोटास अच्छी मात्रा में होगा तो प्रतिकूल मौसम से बचाने की, रोगों से लड़ने की क्षमता प्रदान करने वाला जो पोषक तत्व होता है वो पोटास होता है। इसके बाद अगला प्रश्न देखिए, कौन से पोषक तत्व की कमी से पौधे के नीचे की पत्तियों का रंग हल्का बैंगनी या भूरा हो जाता है? नाइट्रोजन की कमी से, फास्फोरस की कमी से, पोटास की कमी से और आयरन की यानी कि फेरस की कमी से। तो देखो, फास्फोरस की अगर कमी होती है तो पौधे में नीचे वाली जो पत्तियां होती है उनका रंग हल्का बैंगनी वो भूरा होने लग जाता है। अगला प्रश्न देखिए, कौन से पोषक तत्व की अधिकता से फल व सब्जियों की भंडारण क्षमता में कमी आ जाती है? नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और फेरस। तो देखिए कौन से पोषक तत्व की अधिकता से फल व सब्जियों की भंडारण क्षमता में कमी आ जाती है? तो ये आ जाती है पोटास की। तो यानी कि इसका उत्तर राइट हो जाएगा सी वाला। प्रश्न देखिए, किस पोषक तत्व की अधिकता से फसल पर कीट व बीमारियों का आक्रमण बढ़ जाता है? नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास व फेरस। तो देखो अगर फसल में नाइट्रोजन का अधिक छिड़काव करोगे तो कीट व बीमारियों का आक्रमण बढ़ जाता है। अगला देखिए, पौधे में पत्तियों के किनारे बैंगनी रंग का प्रदर्शित होना पोषक तत्वों की कमी दर्शाता है। अगर पौधे में पत्तियों के जो किनारे होते हैं वहाँ बैंगनी रंग प्रदर्शित होने लग जाता है तो ये किसकी कमी है? फास्फोरस, पोटास, बोरोन और फेरस। तो ये कमी होती है फास्फोरस की। तो यानी कि इसका उत्तर राइट हो जाएगा ए वाला। अगला देखिए, पौधे की कोशिका भित्ति में कौन सा तत्व अवयव के रूप में पाया जाता है? यहाँ पे बात करते हैं अपन फास्फोरस की, कैल्शियम, गंधक और पोटास। तो अपना प्रश्न था कि पौधे की कोशिका भित्ति में कौन सा तत्व अवयव के रूप में पाया जाता है, तो इसका उत्तर राइट हो जाएगा कैल्शियम पाया जाता है, यानी कि बी उत्तर राइट हो जाएगा। अगला देखिए, विटामिन बी बारह का संबंध किस पोषक तत्व से है? कॉपर से, कोबाल्ट से, कैल्शियम से या वेनेडियम से? तो इसका जो उत्तर राइट हो जाएगा वो कोबाल्ट से। विटामिन बी बारह का संबंध कोबाल्ट, विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम होता है साइनोकोबालामिन। अगला प्रश्न देखिए, किस पोषक तत्व को ट्रैफिक पुलिस कहा जाता है? फेरस को कहा जाता है, नाइट्रोजन को कहा जाता है, फास्फोरस को कहा जाता है और पोटास को कहा जाता है। तो अगर अपन बात करते हैं ट्रैफिक पुलिस की, तो ट्रैफिक पुलिस कहा जाता है पोटास को। अगला प्रश्न देखिए, कौन सा सूक्ष्म पोषक तत्व नहीं है? ऑप्शन में अपने पास है बोरोन, मोलिब्डेनम, मैग्नीज और मैग्नीशियम। तो इसके अंदर कौन सा सूक्ष्म पोषक तत्व नहीं है? तो जो मैग्नीशियम है ये सूक्ष्म पोषक तत्व नहीं है। अगला प्रश्न देखिए, फसलों में रिक्लेमेस रोग किसकी कमी से होता है? रिक्लेमेस रोग या अपन बात कर सकते हैं सुधारक रोग किसकी कमी से होता है? कैल्शियम, कॉपर, मैग्नीशियम और मैग्नीज। तो ये होता है कॉपर की कमी से, यानी कि इसका उत्तर राइट हो जाएगा बी वाला। अगला प्रश्न देखिए, वेनेडियम तत्व का संबंध है अनाज वाली फसलों से, सब्जियों से, दलहनी फसलों से, कोई नहीं। तो जो वेनेडियम का जो संबंध है ये है दलहनी फसलों से, इसलिए इसका उत्तर राइट हो जाएगा सी वाला। अगला प्रश्न देखिए, तंबाकू का टॉप सिकनेस किस ऑर्डर का संबंध है? यानी कि जो तंबाकू में टॉप सिकनेस जो रोग होता है तो वो उसका संबंध किससे? फेरस से, मैग्नीज से, बोरोन से और कैल्शियम से। तो इसका संबंध है बोरोन से, तो यानी कि उत्तर राइट हो जाएगा सी।
अगला देखिए, लग्जरी उपयोग का संबंध किन पोषक तत्वों से है? पोटास से, फेरस से, फास्फोरस से और कैल्शियम से। तो जो लग्जरी जो पोषक तत्व है उसका संबंध है लग्जरी उपयोग, तो ये पोटास से, तो यानी कि इसका उत्तर राइट हो जाएगा ए वाला। अगला प्रश्न देखिए, इथाइलिन हार्मोन के संश्लेषण में आवश्यक पोषक तत्व कौन सा है? यानी कि अगर इथाइलिन हार्मोन का संश्लेषण होगा तो उसके लिए कौन सा पोषक तत्व आवश्यक है? सल्फर, कैल्शियम, मैग्नीशियम और फास्फोरस। तो इसका जो उत्तर राइट हो जाएगा वो हो जाएगा सल्फर, यानी कि ए वाला उत्तर बिल्कुल राइट हो जाएगा। प्रश्न देखिए, फूल गोभी में बटनिंग रोग किसकी कमी से होता है? पोटास, जिंक, नाइट्रोजन और लोह तत्व। तो जो बटनिंग रोग होता है वो नाइट्रोजन की कमी से होता है, यानी इसका उत्तर राइट हो जाएगा सी वाला। अगला प्रश्न देखिए, पौधा नत्रजन जिस रूप में लेता है वो कौन सा रूप है? नाइट्राइट, नाइट्रेट, नाइट्रोजन गैस और इनमें से कोई नहीं। तो जो पौधा होता है वो नत्रजन को नाइट्रेट रूप में लेता है, यानी कि इसका उत्तर राइट हो जाएगा बी वाला। अगला प्रश्न देखिए, अंगूर में हेन चिकन रोग किसकी कमी से होता है? पोटास, मोलिब्डेनम, बोरोन और सल्फर। तो यहाँ पे अंगूर में हेन चिकन जो रोग होता है वो बोरोन की कमी से होता है, यानी कि इसका उत्तर राइट हो जाएगा सी वाला। अगला देखिए, कौन सा पोषक तत्व नर पुष्प की प्रजनन क्षमता को बढ़ाता है? यानी कि नर पुष्प की प्रजनन क्षमता को बढ़ाने वाला पोषक तत्व कौन सा है? फेरस है, जिंक है, कोबर है और मोलिब्डेनम है। तो यहाँ पे इसका उत्तर राइट हो जाएगा जिंक, यानी कि बी वाला उत्तर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा तत्व पराग नली वृद्धि एवं बीज विकास के लिए महत्वपूर्ण है? जिंक, बोरोन, आयरन और मोलिब्डेनम। तो पराग नली वृद्धि एवं बीज विकास के लिए जो आवश्यक पोषक तत्व है वह है बोरोन। तो इसका उत्तर राइट हो जाएगा बी वाला। अगला प्रश्न देखिए, पुरानी पत्तियों पर सिराओं के मध्य हरिमाहीनता एवं लंबवत चकत्ते किस पोषक तत्व की कमी के लक्षण हैं? नाइट्रोजन, मैग्नीशियम, कैल्शियम और क्लोराइड। अब वो अपन से पूछ रहा है कि पुरानी पत्तियों यानी कि सिराओं के मध्य हरिमाहीनता एवं लंबवत जो चकत्ते होते हैं ये होते हैं मैग्नीशियम की कमी से, यानी कि इसका उत्तर राइट हो जाएगा बी वाला। अगला प्रश्न देखिए, पत्तियों के रंध्रों के खुलने एवं बंद होने में कौन सा पोषक तत्व भूमिका निभाता है? फास्फोरस, पोटास, नाइट्रोजन और सल्फर। उत्तर राइट हो जाएगा पोटास। क्वेश्चन था अपना, पत्तियों में रंध्रों के खुलने और बंद होने के लिए कौन सा पोषक तत्व भूमिका निभाता है? तो अपना उत्तर हो गया पोटास। इसके बाद अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा तत्व राइजोबियम द्वारा नत्रजन स्थिरीकरण में मोलिब्डेनम का आंशिक विस्थापन कर सकता है। सोडियम, सिलिकॉन, वेनेडियम, कोबाल्ट। एक बार प्रश्न को फिर देखना, निम्न में से कौन सा तत्व राइजोबियम द्वारा नत्रजन स्थिरीकरण में मोलिब्डेनम का आंशिक विस्थापन कर सकता है? सोडियम, सिलिकॉन, वेनेडियम और कोबाल्ट। उत्तर राइट हो जाएगा अपना वेनेडियम, यानी कि सी वाला उत्तर राइट हो जाएगा। अगला देखिए, चावल में खेरा बीमारी किस पोषक तत्व की कमी से होती है? आयरन, मैग्नीज, जिंक और बोरोन। तो चावल के अंदर जो खेरा रोग होता है ये जिंक की कमी से होता है। ये रोग वाईएल नेने नामक वैज्ञानिक ने पंतनगर नैनीताल उत्तराखंड में इस रोग को खोजा था। अगला प्रश्न देखिए, मूंगफली में बीज रहित फली किसकी अल्पता के कारण होती है? यानी कि मूंगफली में जो बीज रहित फली होती है वो किस पोषक तत्व की कमी के कारण होती है? कैल्शियम, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास। आंसर राइट हो जाएगा कैल्शियम की कमी से, यानी कि इसके अंदर उत्तर राइट हो जाएगा ए। अगला देखिए, पौधों द्वारा भूमि से अवशोषित किए जाने वाले पोषक तत्वों की संख्या कितनी है? पौधों के द्वारा भूमि से अवशोषित किए जाने वाले पोषक तत्व चौदह, सात, नौ और ग्यारह, तो ये हो जाएंगे चौदह, यानी कि इसका उत्तर राइट हो जाएगा ए वाला। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से नत्रजन स्थिरीकरण यानी कि नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए आवश्यक पोषक तत्व है जिंक, आयरन, कॉपर और मोलिब्डेनम। तो नत्रजन स्थिरीकरण के लिए सबसे प्रमुख पोषक तत्व है मोलिब्डेनम, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा डी वाला। अगला प्रश्न देखिए, गाजर में केविटी स्पॉट बनने का कारण क्या है? नाइट्रोजन का कम अवशोषण और कैल्शियम का अधिक अवशोषण, फास्फोरस का अधिक व कैल्शियम का कम अवशोषण, सल्फर अथवा कैल्शियम का अधिक अवशोषण, पोटास का अधिक तथा कैल्शियम का कम अवशोषण। तो ये डी वाला उत्तर इसका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, फसलों में लौह तत्व की कमी प्राय दिखाई देती है। नई वो ऊपरी पत्तियों में, पुरानी व निचली पत्तियों में, सबसे निचली पत्तियों में, इनमें से कोई नहीं। तो जो लौह तत्व की कमी के प्राय लक्षण दिखाई देते हैं ये दिखाई देते हैं नई वो ऊपरी पत्तियों के अंदर, तो उत्तर राइट हो जाएगा ए वाला। अगला प्रश्न देखिए, फूल गोभी में विपटेल बीमारी की कमी, विपटेल बीमारी खाली जगह की कमी के कारण होती है। नाइट्रोजन की कमी के कारण, मोलिब्डेनम की कमी के कारण, जिंक की कमी के कारण और फास्फोरस। तो फूल गोभी के अंदर जो विपटेल जो रोग होता है ये होता है मोलिब्डेनम की कमी के कारण, तो यानी कि इसका उत्तर राइट हो जाएगा बी वाला।
अगला प्रश्न देखिए, फूल गोभी में भूरी गलन व्याधि किस तत्व की कमी के कारण होती है? भूरी गलन व्याधि यानी ब्राउनिंग जो समस्या होती है वो किसके कारण होती है? कैल्शियम की कमी से होती है, मैग्नीज की कमी से, बोरोन की कमी से और सल्फर की कमी से। तो वो होती है बोरोन की कमी से, यानी कि इसका उत्तर राइट हो जाएगा सी वाला। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा सूक्ष्म पोषक तत्व है? मैग्नीशियम, पोटेशियम, फास्फोरस, ये तीनों सूक्ष्म पोषक तत्व नहीं है। मैग्नीज इसके अंदर सूक्ष्म पोषक तत्व है, तो इसका उत्तर राइट हो जाएगा अपना डी वाला। अगला प्रश्न देखिए, अमोनिया को नाइट्राइट वो नाइट्राइट को नाइट्रेट में बदलने का काम क्रमशः जीव समूह है। तो देखो, अमोनिया को नाइट्राइट में बदलने का काम तो करता है नाइट्रोसोमोनास, जबकि नाइट्राइट को नाइट्रेट में बदलने का काम करता है नाइट्रोबैक्टर। तो इसी हिसाब से इसका उत्तर राइट हो जाएगा ए वाला। अगला प्रश्न देखिए आप, पौधे द्वारा मृदा से किस रूप में मुख्यतया फास्फोरस का ग्रहण किया जाता है? P O four three minus के अंदर, H P O four two minus में, H two P O four minus में, H three P O four के अंदर। तो इसका जो उत्तर राइट होगा वो हो जाएगा सी वाला। अगला प्रश्न देखिए, आर्नोन एवं स्काउट के अनुसार कुल पोषक तत्व माने गए हैं। तो देखिए 12, 16, 18 और 20, तो आर्नोन और स्टाउट के अनुसार माने गए हैं 16, तो इसका उत्तर राइट हो जाएगा बी वाला। अगला प्रश्न देखिए, ऐसा पोषक तत्व जिसकी कमी से पौधा अपना जीवन चक्र पूरा नहीं कर सकता, नाइट्रोजन, पोटास, फास्फोरस और कॉपर। तो फास्फोरस की कमी के कारण पौधा अपना जीवन चक्र पूरा नहीं कर पाता, तो यानी कि इसका उत्तर राइट हो जाएगा सी, तो यहाँ पे आ जाएगा फास्फोरस की कमी। अगला आ जाइए, वी आकार की हरित माहिनता किसकी कमी से होती है? नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और लोह तत्व। तो नाइट्रोजन की जब कमी होती है तब वी आकार की हरित माहिनता प्रदर्शित होती है। अगला प्रश्न देखिए, फूल गोभी व आलू में होलोस्टेम दैहिक विकार किस तत्व की अधिकता से होता है? बोरोन, नाइट्रोजन, फास्फोरस और मोलिब्डेनम। तो इसका उत्तर राइट हो जाएगा नाइट्रोजन, यानी कि जब नाइट्रोजन की अधिकता होती है तो फूल गोभी व आलू में होलोस्टोम की समस्या देखी जाती है। अगला आ जाइए, निम्न में से किस पोषक तत्व की कमी से पौधे की नीचे की एवं पुरानी पत्तियां पीली पड़कर सूख जाती है? मोलिब्डेनम की कमी से, फास्फोरस की कमी से, नाइट्रोजन की कमी से और पोटेशियम की कमी से। तो देखो नाइट्रोजन की जब कमी होती है तो पुरानी पत्तियां पीली पड़कर सूख जाती है।
अगला प्रश्न देखिए, मक्का का सफेद कली का रोग किस पोषक तत्व की कमी से होता है? आयरन, जिंक, मोलिब्डेनम और बोरोन। तो जिंक की कमी के कारण मक्का में श्वेत कली का रोग होता है। अगला आ जाइए, निम्न में से कौन सा पोषक तत्व क्लोरोफिल का घटक है? मैग्नीज, मैग्नीशियम, नाइट्रोजन, कैल्शियम और मैग्नीशियम। तो इसके अंदर राइट हो जाएगा कैल्शियम व मैग्नीशियम। अगला देखिए, पोटाश डालने से पौधे की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है, पौधे की जल भराव के प्रति प्रतिरोधक बढ़ना, पौधे के पाले के प्रति प्रतिरोधक क्षमता बढ़ना। तो इसका उत्तर राइट हो जाएगा कि फसलों के अंदर पोटाश डालने से पौधे की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है तथा रोगों का आक्रमण कम होता है। तो इसका उत्तर राइट हो जाएगा ए वाला। अगला देखिए, नींबू में डाइबेक रोग का कारण है कैल्शियम की कमी, कॉपर की कमी, मोलिब्डेनम की कमी और बोरोन की कमी। तो कॉपर की कमी के कारण डाइबेक रोग होता है, तो इसका उत्तर राइट हो जाएगा बी वाला। अगला देखिए, टमाटर में ब्लोसम एंड रोट यानी बीईआर रोग बीमारी का कारण है मोलिब्डेनम की कमी, कैल्शियम की कमी, कॉपर की कमी और बोरोन की कमी। तो जो कैल्शियम की कमी होती है उसी के कारण टमाटर में ब्लोसम एंड रोट बीमारी होती है। अगला प्रश्न देखिए 50 नंबर का, पौधों की पौधों की जड़ों के विकास एवं फैलाव को बढ़ावा देने वाला पोषक तत्व कौन सा है? मोलिब्डेनम, फास्फोरस, नाइट्रोजन और पोटेशियम। उत्तर राइट हो जाएगा फास्फोरस, यानी कि इसका उत्तर राइट हो गया बी वाला।